सावन के महीने में पूरे उत्तर भारत में शिव मंदिरों के बाहर हाथ में सांप लेकर सपेरों पर वाइल्ड लाइफ की कार्रवाई देखने को मिली है। वाइल्डलाइफ एस.ओ.एस ने उत्तर प्रदेश वन विभाग ने साथ मिलकर सोमवार के दिन आगरा और मथुरा स्थित प्रसिद्ध शिव मंदिरों में इक्यावन सांप जब्त किए हैं, जो आपको बता दें सपेरों द्वारा इन मंदिरों के बाहर प्रदर्शित किए जा रहे थे।
सावन के महीने में पूरे उत्तर भारत में शिव मंदिरों के बाहर हाथ में सांप लेकर सपेरे दिखना लोगों के लिए एक आम बात बन चुकी है। इस गैर कानूनी और क्रूर प्रथा पर रोकथाम के लिए वाइल्डलाइफ एस.ओ.एस ने उत्तर प्रदेश वन विभाग के साथ मिलकर सोमवार के दिन आगरा और मथुरा स्थित प्रसिद्ध शिव मंदिरों से इक्यावन सांप जब्त किए, जो कि सपेरों द्वारा इन मंदिरों के बाहर प्रदर्शित किए जा रहे थे। ये सपेरे भक्तों की आस्था का फ़ायदा उठाने के लिए सांपों से भरी टोकरियों के साथ शहर भर में घूमते हैं। सपेरों द्वारा सांपों को प्रदर्शन के लिए इस्तेमाल किया जाना एक पैसे कमाने वाले व्यवसाय में बदल गया है, जहाँ हर साल हज़ारों सांपों को जंगल से पकड़कर बेरहमी से उनके दांत तोड़ दिए जाते हैं और फिर त्योहार से पहले महीनों तक भूखा रखा जाता है। सावन के महीने के दौरान बड़ी संख्या में भक्त मंदिरों में आते हैं, जिसका फ़ायदा ये सपेरे सांपों की प्रदर्शनी कर उठाते हैं, जो कि एक गैर कानूनी और दंडनीय अपराध है। शहर भर में इस क्रूर प्रथा के रोकथाम और इस तरह की अवैध गतिविधियों को बढ़ने से रोकने के लिए वाइल्डलाइफ एस.ओ.एस और उत्तर प्रदेश वन विभाग ने सोमवार को आगरा और मथुरा में एंटी पोचिंग अभियान चलाया। नौ अलग अलग मंदिर कैलाश, बलकेश्वर, मनकामेश्वर, राजेश्वर, रावली, भूतेश्वर, रंगेश्वर, गलतेश्वर और पृथ्वीनाथ से सपेरों से इक्यावन सांप जब्त किए गए। शहर भर में इन सपेरों ने कुल मिलाकर इक्यावन सांप, जिनमें उनचास कोबरा, एक अजगर और एक रेड स्नेक सीज किए हैं। सीज किए गए कोबरा सांप में से अधिकांश के दांत टूटे हुए हैं और सपेरों द्वारा उनकी विष ग्रंथियों को भी बेरहमी से निकाल दिया गया है। बचाए गए सांप भूखे, निर्जलीकरण, टूटे हुए दांत और यहाँ तक कि जीवाणु संक्रमण जैसी कई समस्याओं से पीड़ित हैं। सी न्यूज़ के लिए गोपाल शर्मा की रिपोर्ट।